नमस्कार डिटी डवलू ट्वेंटी फोर न्यूस देख रहे आप और मैं हूँ आपके साथ काजलतिवारी बिहार में विधान सबाद चुना होने से पहले बिहार की चाजनीती में बहुत तरह का उलट फिर देखते हुए नजर आ रहा है आपको बता दे राज़त से बाच्चित करने के बाद खबरे ये आ रही है कि CPI और CPIM महागटबंदन ज्वाइन कर सकते हैं अगर यह गटबंदन बनता है तो इसमें सबसे खास बात यह होगी कि बिहार के दो यूवा और लोग प्रियनेता CPI से कनहया कुमार और RJD से तिजस्वी आदव एक छट के नीचे नजर आएंगे जो कि देखना बेहाद दिल्चस्पोगा बताया जा रहा है कि वाम दलों के साथ महागटबंदन की बात चल रही है RJD के साथ वाम दलों की ऐसी एक बैठक बुदवार को भी हुई इसमें सहमती बनी की RJD कॉंग्रेस सभी वाम दल वा अन्य लोकतांत्रिक दल साथ मिलकर सभी 243 सीटों पर चुनाओ लड़ेंगे हलाकि सीटों की संख्या को लेकर सवाल बरकरार है जीतन राम माजी के महागट बंदन से जाने के बाद वाम दलो को महागट बंदन में शामिल करने की मांग जोर पकर रही है बुदवार को उपिंदर कुस्वाहा ने भी राष्ट्य लोक समता पार्टी की बैठक में कहा कि मांजी के जाने से महागट बंदन को हुए नुकसान की भरपाई के लिए इसमें अववाम दलो को शामिल करना चाहिए अगर महागट बंदन में दो प्रमुक वाम दल सामिल होते हैं तो अगला सवाल सीटों के बटवारे पर होगा बताया जाराए कि CPI, CPI ववागपा माले ने महागट बंदन के समक्ष 42 से 48 सीटों पर दावेदारी पेश कर दी है हलाकि CPI के राजसचीव राम नरिस्पांडे कहते हैं कि राष्ट्य जनतांत्री गट बंदन को हराने के लिए मजबूत विपक्ष जरूरी है इसके लिए विपक्ष की बड़ी पार्टियों को छोटे दलों के प्रती त्याग भाव दिखाना होगा CPI के राजसचीव और देश कुमार के मुताबिक यदि एंटियों को हराना है तो महागट बंदन में हर सहयोगी दल को समान देना पड़ेगा हमारी कोशिस यही रही है कि विपक्ष के वोटों का बिखराव नहीं हो फिलहाल अभी इस्तिती सामने है उसके अनुसार राज़त को 142, कॉंग्रेस को 65-66, रालोसपा को 20 और विआईपी को 15-16 सीट मिल सकता है पर अगर पार्टी में CPI और CPI ML की एंट्री होती है तो कम से कम उन्हें 10 सीट देने होंगे और ये सीट कॉंग्रेस और राज़त के हिस्से से दिये जाएंगे तो इस हाल में राज़त 137 और कॉंग्रेस 60 सीट पर चुनाव लड़की वही आगे बात करें कनहिया कुमार की तो ये जाहिर सी बात है कि वो बेगुस राज से एक बड़ा चेहरा है हाल के दिनों में जैनियू छातर संग के प्रवध्यक्ष कनहिया कुमार की तुलना तेजस्वी यादों से की जाती रही है कि विपक्ष के दोनों नेता युवा हैं लगबग हम उम्र हैं और दोनों की अपनी सियासी समता है कनहिया कुमार उजस्वी वक्ता है तो तेजस्वी का बिहार में बड़ा राजनितिक जनाधार है वही जनवरी फरवरी में जब कनहिया कुमार CAA NRC के विरोध में ज्रनगन मने आत्रा निकाल रहे थे तो उनके मुखर अंदाज की चारो तरफ चर्चा होने लगी यही वज़ा रही है कि उन्होंने मुस्लिम समुदाय में सहानुभूती पाई है और अपनी अच्छी पैट भी बना ली है इस दोरान कहा जाने लगा कि वह तेजस्वी को टकर दे रहे हैं काहिर है सियासी कयास बाजू के बीच तेजस्वी भी 23 फरवरी से बिहार की यात्रा सुरू कर दिये और CAA NRC के साथ बेरोजगारी को भी अपने एजन्डे में शामिल कर लिए हाला कि इस दोरान एक बात सामने आई वो ये थी कि कनहया कुमार कभी तेजस्वी यादो पर निसाना नहीं साथे और तेजस्वी यादो कभी कनहया कुमार को लेकर कुछ नहीं कहे एक तरफ जहां कनेया कुमार का निसाना हमेशा किंद्र और नरिन्र मोधी पर हुआ करता था वही दूसरी ओर ते जस्वी या तो हमेशा NDA और सुसील कुमार मोधी पर निसाना साथ दे रहे तो अगर इस बार चुना में ये दोनों चेरा एक साथ मंच शेर करता है तो ये देखना काफी दिल्चस्प होगा बहराल बिहार और देश की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे साथ बने रहे अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर ले अगर आप ये वीडियो मारे फेस्बूक पेज पर देख रहे हैं तो मारे पेज को लाइक करें शेर करें धन्यवाद